मत्यप्रदेश की रीवा से इस वक्त की बड़ी खबर गोविंदगर थाना के चोया घाटी में बस एवं डंपर की सीधे भिरंथ इस घटा में आधा दर्जन से अधिक लोग घायल हुए घायलों में महिलाएं भी शामिल हैं दो की हालत गंभीर बनी हुई है मौके में सूचना मिलते ही गोविंदगर थाना प्रभारी शिवा अगरवाल पुलिस टीम के साथ घटना इस्थल पहुँचे और सभी घायलों को रस्क्यू कर दुरगटना ग्रस्थ वाहन से बाहर निकाला गया घायलों को सिवल अस्पताल गोविंदगर ले जाया गया और फिर संजय गांधी अस्पताल रिवा के लिए रेफर किया गया गौर तलब है कि इसके पहले भी इस घाटी के मोड पर इस तरह की दुरगटनाएं हो चुकी हैं बावजूद इसके प्रिशासन के द्वारा दुरगटना ग्रस्थ चिन्धिस्थान पर दुरगटनाओं को रोकने के लिए किसी भी तरह की व्यवस्थार नहीं की गई जिसकी वजह से लगातार घटनाएं बढ़ रही हैं ब्यूरो रिपोर्ट रीवा